Hello friends, welcome to Shivakshi Creations. आज हम इस तरह के गले पर गले की डिज़ाइन बनाएँगे। इसके लिए हमने पेस्टिंग वाली बुकरम ले ली है। इसकी लंबाई है साढ़े दस इंच और चौड़ाई है पाँच इंच। ऊपर से तीन इंच पर मार्क करेंगे, लंबाई में साढ़े पाँच इंच पर मार्क करेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे और इससे नीचे ढाई इंच पर मार्क करेंगे। अभी हमने ढाई इंच लिया है लंबाई में तो इसका हाफ़ कर लेंगे, ये हो जाएगा सवा इंच। ये देखिए, और चौड़ाई में लेंगे इसे पॉइंट सेवन फाइव इंच। अब इस तरह से एक बॉक्स बनाएँगे यहाँ पे। अब हमें इसमें शेप दे देनी है। यहाँ पर भी राउंड शेप दे देंगे और यहाँ भी हल्की सी हम शेप दे देंगे राउंड में। अब इसके बाहर की तरफ point seventy five inch mark करते जाना है हमें। ये हमारी मार्किंग हो गई है। अब इसे कट कर लेंगे हम। तो पहले हम इसे बाहर से कट करेंगे। अब इसके बाद हम इसे अंदर से कट कर लेंगे। अब इस बुकरम को हम कपड़े पर पेस्ट कर लेंगे। ये देखिए हमने इसे पेस्ट कर लिया है। बाहर की तरफ जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है इसे हम बुकरम के ऊपर सिलाई लगाकर पेस्ट कर देंगे। ये देखिए हमने कपड़े को अटैच कर लिया है। अब हमें एक लूपी तैयार करनी है। हम इस पर गले पर बटन लगाएंगे तो उसके लिए हमें लूपी तैयार कर लेनी है पहले, जिससे हम उसे अंडरग्राउंड अंदर ही दे देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने और एक डोरी कट कर ली है छोटी सी। अब इसे टर्न कर लेंगे। इसके लिए मैंने लूप टर्नर का यूज़ किया है। ये देखिए कितनी आसानी से हमारी डोरी पलट गई है। अब हम ढाई इंच की लंबाई में इस डोरी को कट करेंगे और इसे यहाँ पर गले पर हमें अटैच करना है। तो ये कॉर्नर आ रहा है, हमने जो डिज़ाइनिंग की थी वहाँ इसका कॉर्नर आ रहा है, वहाँ पर हमें इसे अटैच करना है। आप चाहें तो इसे ऊपर से भी लगा सकते हैं बाद में। अगर आपको इस तरह से लगाने में परेशानी हो रही है तो आप इसे ऊपर से लगा दें गला फिनिश होने के बाद। मैं इसे अंदर ही लगा रही हूँ इसमें, जिससे हमारा सिलाई में अंदर आ जाएगा।
तो यहाँ पर इसे अटैच कर लेंगे इस कॉर्नर पर। ये देखिए, अटैच कर लिया है हमने। अब हम गले का सेंटर निकालेंगे। अब इसी तरह से हमें हमारे सूट का भी सेंटर निकाल लेना है। अब सेंटर से सेंटर मिलाते हुए और इस तरह से हमने जो ये गला तैयार किया है, इसे रख देंगे इस पर। अब इस पर एक पिन लगा लेंगे जिससे हमारा कपड़ा यहाँ अटैच हो जाएगा। अब इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये सिलाई हमें बुकरम के बिल्कुल बगल में लगानी है। बिल्कुल बुकरम के सहारे सहारे लगानी है। ये हमें बुकरम के ऊपर नहीं चढ़ाना है इस सिलाई को। ये देखिए, ये हमारे गले पर भी सिलाई लग गई है। अब हमें एक पैर का मार्जिन रखते हुए और बाकी का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट कर देंगे। अब इसमें राउंड में पूरे में हम कट लगा देंगे छोटे छोटे से, जिससे हमारा गला आसानी से पलट जाए। इससे गले की फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अब ये जो अंदर हमारा छोटा डिज़ाइन है, इसे भी हम कट कर देंगे और यहाँ भी कट्स लगा देंगे कॉर्नर्स पर। अब इसे पलट लेंगे और इस पर आयरन कर देंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने आयरन कर दिया है। अब ऊपर भी इस पर एक सिलाई लगा देंगे कॉर्नर पर, जिससे हमारा जो कपड़ा है, ये अच्छे से अंदर की तरफ़ बैठ जाता है और सिलाई भी पक्की हो जाती है इससे हमारी। जहाँ हमने कट्स लगाए थे, इस तरह सिलाई लगाने से वहाँ हमारी सिलाई खुलने का डर नहीं रहता है और मजबूती भी आती है। तो ये देखिए, ये हमारी सिलाई भी लग गई है। अब हमें यहाँ पर एक बटन लगा देना है और इसे रॉन्ग साइड पर करके जो हमारा तुरपाई का कपड़ा है, इसे भी कच्चे टाँकों वाली सिलाई से सिलाई लगा देंगे यहाँ। फिर इसे खोलकर हमें तुरपाई करनी है।
तो ये देखिए, ये हमारा बटन भी लग गया है और हमारा ये गला रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आप कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये डिज़ाइन पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.